हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस समय बिहार सरकार ने एक बड़ी घोषणा की है और ये घोषणा STET परीक्षा 2023 के आयोजन को लेकर है। कल आप लोग को याद होगा कि कुढ़नी में उपचुनाव था और इस उपचुनाव में भाजपा की जैसे ही जीत हुई, इसके बाद एक पर एक करके जो फैसले हैं वो धराधर आपको देखने को मिलेंगे। हालांकि ये फैसला कुछ दिन पहले का ही था जिसमें बिहार बोर्ड ने यानी कि बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड ने 2023 में आयोजित होने वाली जितनी भी परीक्षाएं हैं, इन परीक्षाओं का एक वार्षिक कैलेंडर जारी किया है। बाकी से तो आपको मतलब नहीं है क्योंकि इसमें इंटर और मैट्रिक के भी जो एग्ज़ाम होने वाले हैं 2023 में, उनकी भी डेट और उनका एग्ज़ाम रूटीन जारी किया गया है। लेकिन जो मुख्य है वो है माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2023, यानी कि STET परीक्षा 2023 का आयोजन होने जा रहा है, ये तो कन्फर्म मान के चलिए। और अभी तक जहाँ तक सुनने में आ रहा है उसमें ये बताया जा रहा है कि ये STET की परीक्षा हर साल अब बिहार सरकार आयोजित करने के प्रयास में है। फिर से बता दे रहे हैं, अभी बस ये सुनने के स्तर पर है, कंफर्म करने में थोड़ा सा समय लग सकता है, हो सकता है कि कल तक का समय लगे, इसके बाद जो भी होगा वो भी आप लोग को बताएंगे। लेकिन जहां तक अभी सुनने में आ रहा है कि STET परीक्षा 2023 का आयोजन किया जाएगा और ये सारे विषयों के लिए होगा। और इतना ही नहीं, बिहार सरकार इस प्रयास में है कि STET परीक्षा का आयोजन प्रत्येक साल किया जाए, जैसे कि STET की परीक्षा का आयोजन प्रत्येक साल होता है। अगर सरकार इसको आयोजित करवा देती है तो इससे लाभ उन बीएड अभ्यर्थियों को होगा जो लंबे समय से बीएड करके बैठे हुए हैं और अभी तक STET की परीक्षा को पास नहीं कर सके हैं या फिर उनको STET की परीक्षा में शामिल होने का ही मौका नहीं मिला है। आप लोगों को अच्छे तरीके से याद होगा तो अंतिम बार STET परीक्षा का विज्ञापन 2019 में निकला था और इसमें केवल सत्र 2017-19 तक जो छात्र बीएड कर चुके थे इन लोगों को ही शामिल होने का मौका मिला था। इसके बाद सत्र 2018-20, 2019-21 और 2020-22 के अभ्यर्थियों को शामिल होने का मौका नहीं मिला था। तो कुछ और खबर अगर निकल कर आती है कि किन विषयों के लिए STET का आयोजन होने जा रहा है, क्या सभी विषयों के लिए होने जा रहा है, क्या क्लास नाइन टेन के लिए आयोजन होगा या इसके अलावा क्लास इलेवन ट्वेल्व के लिए भी होगा, जैसे ही सूचना मिलती है फिर आप लोगों तक पूरी जानकारी के साथ जरूर उपलब्ध होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।